Oppo F15 and Vivo S1 Pro दोनों स्मार्टफोन 20,000 की प्राइस में इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुके हैं और दोनों का कंपैरिजन करते हैं इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले शुरुआत करते हैं डिस्प्ले से, तो 6.4 इंच का full HD plus AMOLED screen दिया गया है F15 में। वहीं Vivo S1 Pro में आपको 6.38 इंच का full HD plus super AMOLED screen दिया गया है। तो यहाँ पे बोलने को तो सुपर AMOLED display काफी अच्छा रहता है, एक अपग्रेडेड वर्जन है AMOLED से कंपेयर करें तो। लेकिन यहाँ पे जो अगर आप प्रैक्टिकली देखेंगे, दोनों के एक वीडियो प्ले करके आपको दिखा रहा हूँ, कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा ब्राइट एंड कलरफुल डिस्प्ले आपको Oppo F15 में यहाँ पे दिखाई दे रही है। वहीं 90.7% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी मिलता है F15 में। S1 Pro में 90% STB दिया गया है। वो अब बात करते हैं यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है Oppo के F15 में। वहीं S1 Pro में आपको दिया गया है सूट सेंसेशन 3D। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा क्योंकि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 एक वेल नोन ब्रांड है वही वैसे, और लेकिन यहाँ पे सूट सेंसेशन 3D की बात करें तो ये Vivo के स्मार्टफोन में आया था पहले और काफ़ी मतलब कम स्मार्टफोन में अपने को देखने को मिलता है। तो जहाँ तक मैंने गूगल किया, जहाँ तक आपको इन्फॉर्मेशन अगर आप करते हैं गूगल तो आपको बहुत कम इन्फॉर्मेशन के बारे में मिलेगी। लेकिन अगर आप मैंने कंपनी से भी कंफर्म किया तो वहाँ पे कंपनी ने बताया कि सूट सेंसेशन 3D कहीं भी कम नहीं है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 से। तो इसके बारे में एक डिटेल में वीडियो बना सकते हैं, लेकिन अभी के लिए कह सकते हैं कि दोनों स्मार्टफोन में आपको अच्छा प्रोटेक्शन मिल जाता है। दोनों ही स्मार्टफोन में आपको वाइडवाइन L1 का सपोर्ट मिलता है, तो HD content आप स्ट्रीम कर पाएंगे, नेटफ्लिक्स वगैरह अगर आप यूज करते हैं, वीडियो देखते हैं। साथ ही दोनों में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और दोनों के आप टेस्ट देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे आराम से। जहाँ पे आप टच करेंगे दोनों को एक साथ में तो लगभग आपको सिमिलर स्पीड मिलती है, सेम स्पीड मिल जाती है आपको, दोनों ही एक ही टाइम पे लगभग अनलॉक हो जाते हैं। तो इसमें ज़्यादा कुछ डिफरेंस है नहीं है, फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों का ही फास्ट है, अच्छे से वर्क करता है। अब बात करते हैं साथ ही फेस अनलॉक की, तो दोनों में फेस अनलॉक भी लगभग एक सी स्पीड में ही ओपन होता है। जब आप फेस से इनरोल कर रखे हो अपना फेस और अनलॉक करते हो तो दोनों में फेस अनलॉक भी बहुत अच्छे से काम करता है। तो फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दोनों का स्पीड लगभग सेम और दोनों ही बहुत अच्छे से यहाँ पे काम करते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे दोनों के बैटरी एंड चार्जिंग स्पीड की। तो Oppo F15 में 4000 mAh battery दी गई है 20 वोट के चार्जर के साथ। वहीं S1 Pro में आपको 4500 mAh मिलती है 18 वोट के ड्यूल इंजन फास्ट चार्जिंग के साथ। वूक फ्लैश चार्ज 3.0 मिलता है आपको Oppo F15 में, जिसमें आप इस स्मार्टफोन को 30 मिनट्स में 51% तक चार्ज कर सकते हैं। वहीं S1 Pro में आपको 500 mAh battery ज़्यादा मिलती है, लेकिन चार्जर 18 वोट का मिलता है, जहाँ पे आप 30 मिनट्स में इसको चार्ज कर पाएंगे 40% तक। तो एक में 500 mAh battery ज़्यादा है और एक में 20 वोट का चार्जर है कंपेयर टू 18 वोट। अब बात करते हैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो MediaTek का Helio P70 processor यहाँ पे दिया गया है F15 में, जो कि एक 12 nm processor है। वहीं Vivo S1 Pro में आपको दिया है Qualcomm का Snapdragon 665, जो कि 11 nm processor है। तो यहाँ पे ज़्यादा अच्छा मतलब पावर एफिशिएंट आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो Qualcomm का Snapdragon 665 है। लेकिन दोनों में कंपैरिजन के लिए एक डेडिकेटेड अलग से वीडियो बन सकता है, जहाँ पे डिटेल में बात कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें तो कुछ चीज़ों में यहाँ पे P70 आ गया और कुछ चीज़ों में यहाँ पे Snapdragon 665 आगे है। 665 में आपको ज़्यादा पावरफुल बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी। लेकिन अगर आप गेमिंग की बात करें तो यहाँ पे गेमिंग के लिए हम चलते हैं यहाँ पे इनकी PUBG setting में। तो PUBG जब आप खेलने के लिए अगर स्मार्टफोन ये कंसीडर कर ही रहे हैं, दोनों में आपको 8 GB का रैम मिलता है। तो ग्राफिक सेटिंग देखेंगे तो आप S1 Pro में यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग मिलेगी वो लो पे मिलेगी और F15 में आपको मिलेगी मीडियम पे। तो लेकिन अगर आप F15 में HD graphics पे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर बात करें इसमें Vivo S1 Pro में आपको जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो HD पे आप सेलेक्ट ही नहीं कर सकते, आप मीडियम सेटिंग तक जा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप गेमर और गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, वैसे ही तो दोनों स्मार्टफोन ओवर प्राइस्ड है। दोनों के प्रोसेसर की बात करें तो 20,000 की प्राइस में ये ओवर प्राइस स्मार्टफोन है। लेकिन आपको अगर इन दोनों में से लेना है तो यहाँ पे आप कंसीडर कर सकते हैं Oppo के F15 को गेमिंग के लिए। और अगर आपको day to day activity multitasking के लिए ज़्यादा पावर एफिशिएंट, बैटरी कम खाने वाले स्मार्टफोन चाहिए तो यहाँ पे आप Vivo S1 Pro consider कर सकते हैं। 128 GB storage दोनों में मिलता है 8 GB LPDDR4X RAM के साथ। लेकिन यहाँ पे Oppo के F15 में एक बेनिफिट आपको मिलता है कि यहाँ पे आपको डेडिकेटेड SD card slot दिया गया है, वहीं पे आपको S1 Pro में हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि आपको F15 में स्टोरेज आप 2 सिम के अलावा भी बढ़ा सकते हैं। कैमरा की चलिए बात कर लेते हैं। यहाँ पे Oppo F15 में आपको मिलता है 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा f1.79 aperture के साथ। वहीं Vivo S1 Pro में भी आपको 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया गया है f1.8 aperture के साथ। तो यहाँ पे दोनों में आपको सिमिलर सी परफॉर्मेंस मिलेगी। आगे चल के मैं आपको इसका सैंपल दिखा दूंगा। लेकिन यहाँ पे Oppo F15 का जो कैमरा सेटअप उसमें आपको एक बेनिफिट मिलता है कि जो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दोनों मिलता है, लेकिन उसी 8 मेगापिक्सल से आप मैक्रो शॉट भी ले सकेंगे F15 में और बुके फोटो भी कुछ अच्छे ले पाएंगे 8 मेगापिक्सल का जो आपको कैमरा मिलता है उसी से ही। वहीं पे 2 मेगापिक्सल का मोनो लेंस भी मिलता है F15 में, 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट मिलता है। और यहाँ पे S1 Pro में भी 2 मेगापिक्सल का बुके और 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो कैमरा मिलता है। तो जो मैक्रो शॉट है, बुके फोटो है, वो 8 मेगापिक्सल से आप ले सकते हो Oppo F15 में। प्लस आपको एक बेनिफिट है यहाँ पे अल्ट्रा नाइट मोड भी मिल जाता है Oppo F15 में। तो नाइट शॉट आपको लेने हैं तो वो काफी अच्छे से आप क्लिक कर पाएंगे Oppo के F15 में ही। वहीं Vivo के S1 Pro में आपको एक बेनिफिट ये है कि 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, जबकि F15 में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। तो दोनों के सैंपल आपको अपनी स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। दोनों के रियर कैमरा में आपको EIS का सपोर्ट मिल जाता है।
चलिए बात करते हैं यहाँ पे दोनों के वेट की। तो यहाँ पे लाइट वेट है ओप्पो का F15 172 ग्राम यहाँ पे आपको वेट मिलता है। वहीं Vivo S1 Pro में आपको 186.7 ग्राम का वेट दिया गया है। लुक एंड डिजाइन के हिसाब से दोनों स्मार्टफोन काफी अच्छे हैं। अगर कैमरा सेटअप पीछे से आप देखते हैं तो वर्टिकल शेप में आपको दिया गया है यहाँ पे Oppo F15, वहीं डायमंड कट एक अलग डिजाइन आपको मिलता है Vivo का S1 Pro में। चलिए बात करते हैं दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। वैसे तो दोनों स्मार्टफोन ओवर प्राइस्ड है, 20,000 की प्राइस में अगर बात करें तो आपको और अच्छे स्मार्टफोन दूसरे ब्रांड के मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको इन दोनों में से कोई कंसीडर करना है तो यहाँ पे अगर बात करें प्रोसेसर की तो 11 nm मिलता है, तो आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, ज़्यादा पावर एफिशिएंट रहेगा S1 Pro। लेकिन गेमिंग के लिए ऐसे जो कि मैंने आपको बताया और एक्सपीरियंस भी किया दोनों को गेमिंग करके, यहाँ पे Oppo F15 में थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है। लेकिन अगर आप एक अच्छे गेमर है तो दोनों ही स्मार्टफोन कंसीडर मत करिए, दोनों के अंदर ही आपको अच्छी मतलब स्मूथ परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। अगर आप HD पे खेलते भी है कोई भी स्मार्टफोन में, S1 Pro में तो आप सेलेक्ट ही नहीं करवाएंगे। F15 में भी गेमिंग करते हैं तो आपको थोड़ा वाइब्रेशन सा फील होगा, तो दोनों में आपको स्मूथ सेटिंग पे ही खेलना पड़ेगा। तो यहाँ पे दोनों में गेमिंग के लिए तो आप कंसीडर मत करिए। इसके अलावा ये बात करते हैं कि Oppo का F15 में आपको जो अल्ट्रा नाइट मोड मिलता है वो काफ़ी अच्छा है। वहीं Vivo के S1 Pro में अगर आप फ्रंट कैमरा से पिक्चर क्लिक करते ज़्यादा तो Vivo S1 Pro consider कर सकते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन के बारे में मैंने सारी डिटेल आपसे शेयर की, कुछ डिटेल यहाँ पे रह गई है जो मैं कंफर्म करके आपको जरूर बताऊंगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आपको अपडेट कर दूंगा। I hope आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching, thank you very much.